हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई चैनल, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, ऐसे ओन करोना वाइरस, इससे पहले बली वीडियो में भी मैंने आपके साथ 12 लाइन का करोना वाइरस का ऐसे शेयर करा था छोटी क्लास के स्टुटेंट के लिए, आज मैं बड़ी क स्टुटेंट के लिए करोना वाइरस का ऐसे शेयर करने जा रही हूँ, तो शुरू करते हैं अपनी वीडियो करोना वाइरस, सबसे पहले हम करेंगे इंट्रोडेक्शन, करोना वाइरस वीच इस दा कॉमनली कार्ड आयस, कोवीड-19 is an infection disease, जो करोना वाइरस है, एक तरह से human respiratory system, यह मनुश्य के respiratory system को बहुत ही जादा, respiratory का मतलब है श्वशन तंत्र, उसको बहुत ही जादा, इफ कोरोना वाइरस, कोवी-19 वास फस इदेंटिफाइड दिसम्बर 2019, इन हुआन सिटी ओफ चाइना, कोरोना वाइरस की पहली बार पहचान, दिसम्बर 2019 में, चाइना के हुआन सिटी में हुई थी, the world health organization declared the COVID-19 an epidemic, जो WHO ने इसको महामारी घोशित किया है, the virus spread from the one person to another person, यह मनुश्य द्वारा मनुश्य में फैलने वाली बिमारी है, symptoms of COVID-19, COVID-19 के लक्षन क्या है, COVID-19 symptoms can be very mild to cervix, some people have no symptoms, the most common symptoms are, common, जो COVID-19 के जो symptoms है, बहुत ही mild है, बर कुछ लोगों में तो इस symptoms भी नहीं होते, जो most common symptoms होते हैं, वो कौन-कौन से है, cold and cough, खांसी और जुखा, high fever, तेज बुखार, shortness of breath, सांस लेने में तकलीफ होना, headache, सीर दर्थ, loss of smell and taste, smell, सूंगने की शक्ती और टेस्ट का चले जाना, short throat, गले में खराश होना, can also be seen in coronavirus patient, यह जो लक्षन है, coronavirus के patient में देखे जाते हैं, prevention of COVID-19, हम COVID-19 से किस तरह से अपना बचाफ कर सकते हैं, wash hands regularly with soap or sanitizer, अपने हातों को बार-बार साबुन से धोना चाहिए, या sanitize करना चाहिए, avoid unnecessarily outing on public place, जरूरत ना होने पर, पब्लिक place पर नहीं जाना चाहिए, avoid touching your eyes, nose and mouth if your hands are not clean, अपने हाथ, अगर आपके हाथ साफ नहीं हैं, तो हमें बचना चाहिए, अपनी आखों को, नाख को और मूँ को चूने से, cover your nose and mouth while coughing and sneezing, चीकते और खांसते सामें हमें अपने मूँ को ढख कर रखना चाहिए, maintain proper hygiene and cleanness, हमें सफाई का अच्छे से proper ढंगसित ध्यान रखना चाहिए, maintain a distance, हमें distance बना कर रखना चाहिए, इस पूरा वर्ड फेस कर रहा है, it is necessary that we come out of this situation as early as possible, हमें जितना जल्दी से जल्दी हो सके इस situation से बहार आना चाहिए, So people should stay informed and maintain a good hygiene, together we all can bring end to this pandemic, हम साथ मिलकर ही इस बिमारी को महामारी को हरा सकते हैं, stay safe and stay home, अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी helpful लगे तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाना बिलकुल न भूले, ताकि आने वाली वीडियो की नॉटिफिकेशन आपको मिलती रहे, थैंक्स पर वोचिंग मैं वीडियो,